केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने लोकसभा में वित्त वर्ष 2022-23 के लिए बजट पेश किया। चौथी बार केंद्रीय बजट पेश करते हुए उन्होंने कहा कि भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से मजबूत हो रही है, लेकिन लोगों को ये बात रास नहीं आई। उनका पिटारा खुलता रहा और निराशा हाथ लगती रही। इनकम टैक्स में कमी की आस लगाए वेतन भोगी हैरान हुए तो राहत की उम्मीद लगाए आम आदमी परेशान। भाजपा भले ही इसे आम आदमी का बजट कह रही है, लेकिन विपक्ष सरकार को कोसने में लगा है। उसने साफ कहा है कि मोदी सरकार की आर्थिक नीतियों का खामियाजा जनता को भी भुगतना पड़ा है। परिणाम स्वरूप उपभोग खर्च में काफी कमी आई है।
पीएम किसान सम्मान निधि के तहत देश के करोड़ों किसानों को सालाना छह हजार रुपए की सहायता राशि में वैसे तो सरकार ने कोई बदलाव नहीं किया है, लेकिन योजना के तहत बजट में इसकी राशि पिछले बजट की तुलना में तीन हजार करोड़ बढ़ा दी है। बजट 2021-22 में सरकार ने पैंसठ हजार करोड़ रुपए आवंटित करने का प्रस्ताव रखा था। इस बार यह केवल अड़सठ हजार करोड़ रुपए हो गया है। बता दें, पीएम किसान के लाभार्थियों की संख्या बारह करोड़ सैंतालीस लाख से अधिक हो गई है। मोदी सरकार किसानों की आय दोगुनी करने के लक्ष्य के तहत इस योजना की शुरुआत 2018 में किया था। तब से लेकर अब तक सरकार ने 10 किस्त जारी कर चुकी है। इस योजना के तहत किसानों को सालाना छह हजार रुपये दो दो हजार की तीन किस्तों में दिए जाते हैं।
मध्यम वर्ग के लोगों को इस बजट से महंगाई, टैक्स से छूट और बेरोजगारी को लेकर बड़े ऐलान की उम्मीद थी, लेकिन महंगाई और टैक्स पर छूट को लेकर कोई बड़ा ऐलान नहीं हुआ। देश में रोजगार को लेकर वित्त मंत्री ने ये जरूर कहा कि हमारे पास 60 लाख अतिरिक्त नौकरियां देने की क्षमता है। 100 साल के लिए ढांचागत सुविधा बढ़ाएंगे। इसके अलावा डिजिटल करेंसी शुरू करने का ऐलान हुआ है। वर्चुअल करेंसी पर सरकार ने 30% टैक्स लगाने की घोषणा की है। इसके अलावा सरकार इस साल 5G सेवा शुरू करेगी। गांव-गांव में कनेक्टिविटी को और बढ़ावा दिया जाएगा। टैक्स पेयर्स को ये राहत जरूर मिली है कि आईटीआर फाइल करने में और 2 साल तक की राहत दी गई है। गलती पता चलने पर 2 साल तक टैक्स चुकाकर अपडेटेड रिटर्न भरा जा सकेगा।
इस बार बजट में डीजल पेट्रोल को लेकर एक अहम घोषणा हुई है। निर्मला सीतारमन ने कहा है कि 1 अक्टूबर 2022 से बिना ब्लेंडिंग वाले फ्यूल पर दो रुपये प्रति लीटर के हिसाब से उत्पाद शुल्क लगाया जाएगा। यानी 1 अक्टूबर से आपको बिना ब्लेंडिंग वाले फ्यूल मतलब ब्रांडेड डीजल पेट्रोल के लिए दो रुपये अतिरिक्त चुकाने होंगे। यह आपको बता दें कि एक्स्ट्रा प्रीमियम जैसे पेट्रोल ब्रांडेड फ्यूल की कैटेगरी में आते हैं। इथेनॉल को गन्ने से बनाया जाता है। फर्मेंटेशन और डिस्टिलेशन की प्रक्रिया के बाद एथेनॉल मिलता है। ऐसे में ब्लेंडिंग को जरूरी करने के फैसले से अधिक एथेनॉल की जरूरत पड़ेगी और इससे किसानों को फायदा होगा। तमाम मौकों पर सरकार भी ब्लेंडिंग पर जोर दे चुकी है। बजट में हुई इस घोषणा का मकसद कच्चे तेल के आयात में कमी करना है।
चमड़ा, कपड़ा, खेती का सामान, पैकेजिंग के डिब्बे, मोबाइल फोन चार्जर और जेम्स एंड ज्वेलरी सस्ते होंगे। जेम्स एंड ज्वेलरी पर कस्टम ड्यूटी को घटाकर पाँच फीसदी कर दिया गया है। कट और पॉलिश डायमंड पर भी कस्टम ड्यूटी घटाकर पाँच फीसदी कर दी गई है। एमएसएमई को मदद मुहैया कराने के लिए स्टील स्क्रैप पर कस्टम ड्यूटी छूट को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। मेंथा ऑयल पर कस्टम ड्यूटी को घटाया गया है। मोबाइल फोन के चार्जर, ट्रांसफार्मर आदि पर कस्टम ड्यूटी में छूट दी गई है ताकि घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दिया जा सके।
कैपिटल गुड्स पर आयात शुल्क में छूट को खत्म करते हुए सात दशमलव पाँच फीसदी आयात शुल्क लगा दिया गया है। विदेशी छाता भी महंगा होगा। इसके अलावा इस साल अक्टूबर से बिना ब्लेंडिंग वाले फ्यूल पर दो रुपये प्रति लीटर के हिसाब से एक्साइज ड्यूटी लगेगी। इमिटेशन ज्वेलरी पर कस्टम ड्यूटी बढ़ाई गई ताकि इसके आयात को कम किया जा सके। कम कीमत वाले नकली आभूषणों के आयात को हतोत्साहित करने के लिए इस तरह से सीमा शुल्क निर्धारित किया जा रहा है कि इसके आयात पर कम से कम चार सौ रुपये प्रति किलोग्राम शुल्क का भुगतान किया जाए।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने डायरेक्ट टैक्स देने वालों को आम बजट 2021 में कोई राहत नहीं दी थी। हालांकि सरकार ने शराब, काबुली चना, मटर, मसूर की दाल समेत कई उत्पादों पर कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर सेस लगाने की भी घोषणा की थी। निर्मला सीतारमण ने कस्टम्स में 400 से ज्यादा छूटों की समीक्षा करने का प्रस्ताव दिया। कई तरह के कच्चे माल पर कस्टम ड्यूटी बढ़ाई और कुछ स्टील उत्पादों पर ड्यूटी हटाई गई है। इसके अलावा कॉपर स्क्रैप पर ड्यूटी को पाँच प्रतिशत से घटाकर दो दशमलव पाँच प्रतिशत कर दिया गया है। मोबाइल्स के कुछ पार्ट्स पर दो दशमलव पाँच प्रतिशत ड्यूटी लगाई गई है।
कोरोना महामारी के दौर में दुनिया भर में असमानता जबरदस्त तरीके से बढ़ी है। इसी दौर में देश के अरबपतियों की संख्या 102 से बढ़कर 142 हो गई, जबकि उनकी संपत्ति 23.1 लाख करोड़ से बढ़कर तिरपन दशमलव दो लाख करोड़ तक जा पहुंची। इस दौर में भारत अरबपतियों की संख्या के मामले में अमेरिका और चीन के बाद तीसरे नंबर पर पहुंच गया। भारत में आज इतने अरबपति है जितने फ्रांस, स्वीडन और स्विट्जरलैंड को मिलाकर भी नहीं है। अंतर यह है कि वहां के अरबपति अपनी चारों ओर अभाव, गरीबी और लाचारी से जूझते लोगों से उस तरह नहीं घिरे हैं जैसे कि भारत के अरबपति घिरे हैं। सुपर रिच तबके और एक्सट्रीम पॉवर्टी में फंसे लोगों के बीच की चौड़ी होती यह खाई अन्य कमजोर तबकों को भी प्रभावित कर रही है।
वित्तीय वर्ष 2021-22 के आम बजट में ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करने के उद्देश्य से गांव, गरीब और किसानों पर फोकस किया गया था। इसमें किसानों की आय बढ़ाने, कृषि बाजारों को उदार बनाने और किसानों को समर्थन देने की बात कही गई थी। इस बार की घोषणा के अनुसार किसानों को डिजिटल और हाईटेक बनाने के लिए पीपीपी मोड में नई योजनाएं शुरू की जाएगी। जो किसान पब्लिक सेक्टर शोध से जुड़े हैं उन्हें लाभ होगा। किसानों को डिजिटल और हाईटेक सेवाएं प्रदान करने के लिए पीपीपी मॉडल में योजना की शुरुआत होगी। बजट के अनुसार जीरो बजट खेती और ऑर्गेनिक खेती, आधुनिक कृषि, मूल्य संवर्धन और प्रबंधन पर जोर दिया जाएगा। इसके साथ ही फसल मूल्यांकन, भूमि रिकॉर्ड, कीटनाशकों के छिड़काव के लिए किसान ड्रोन के उपयोग से कृषि और कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी की लहर चलने की उम्मीद है।
यही नहीं, नाबार्ड के जरिए किसानों के लिए फंड की सुविधा, स्टार्टअप, एफपीओ को सपोर्ट करके किसानों को हाईटेक बनाया जाएगा।
जायज भी है, कोरोना महामारी के दौरान केवल कृषि क्षेत्र ही एक ऐसा क्षेत्र रहा था जिसने विकास दर हासिल की थी, अन्यथा उद्योग एवं सेवा क्षेत्र ने तो ऋणात्मक वृद्धि दर हासिल की थी। कृषि क्षेत्र में एक प्रतिशत वृद्धि दर अन्य क्षेत्रों में दो से तीन प्रतिशत की वृद्धि दर के बराबर है, क्योंकि भारत में कृषि क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र की श्रेणी में गिना जाता है एवं अन्य क्षेत्र सहायक क्षेत्र की श्रेणी में गिने जाते हैं। जब प्राथमिक क्षेत्र में उत्पादों की मांग मजबूत होगी तभी सहायक क्षेत्रों के विकास में भी गति आएगी। दरअसल भारत में आज भी कई ग्रामीण इलाकों में आधारभूत ढांचा बहुत कम विकसित हो पाया है, चाहे वह फिजिकल आधारभूत ढांचा हो, डिजिटल आधारभूत ढांचा हो अथवा स्वास्थ्य सेवाओं एवं शिक्षा व्यवस्था से संबंधित आधारभूत ढांचा हो। हालांकि अब कोरोना महामारी के बाद से देश के ग्रामीण इलाकों में भी आधारभूत ढांचा को तेजी से विस्तारित किए जाने के प्रयास किए जा रहे हैं।
देश में वित्तीय अर्थव्यवस्था धीरे-धीरे डिजिटल होती जा रही है। इस तरह की सुविधाएं अर्थव्यवस्था को तेजी से आगे बढ़ने में मदद कर रही है। अब तो ग्रामीण इलाकों में भी बिजली हर समय उपलब्ध रहे एवं इंटरनेट की सुविधा भी हर समय मिलती रहे, इसके प्रयास इस बजट के माध्यम से निश्चित किए गए हैं। देश में सौर ऊर्जा के उत्पादन को गति दिए जाने का प्रयास सकारात्मक कदम है। डिजिटल आधारभूत ढांचे का कृषि के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान हो सकता है। इसके माध्यम से कृषि उत्पादों को अंतर्राष्ट्रीय बाजार उपलब्ध हो सकता है एवं किसानों को उनकी पैदावार का उचित मूल्य प्राप्त हो सकता है।
इस बजट को confederation of all India traders ने एक व्यापक और प्रगतिशील बजट दस्तावेज बताया। वही बजट को 10 में से 8 अंक भी दिए हैं। कैट के अनुसार 5 लाख करोड़ रुपए के साथ ईसीजीएल योजना के विस्तार, पीएलआई योजना को विभिन्न क्षेत्रों से जोड़ने सहित कई नई घोषणाओं से न केवल छोटी विनिर्माण इकाइयों को लाभ होगा, बल्कि व्यापारिक क्षेत्र का भी लाभ होगा, क्योंकि विनिर्माण सामान और उपभोग योग्य आय में वृद्धि से अर्थव्यवस्था को लाभ पहुंचेगा और व्यापार क्षेत्र में वित्तीय तरलता बढ़ने की बड़ी संभावनाएं मौजूद रहेंगी।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 400 वंदे भारत ट्रेनें चलाने का ऐलान किया है। ये वंदे भारत की 400 ट्रेनें अगले तीन सालों में चलेगी। वंदे भारत एक्सप्रेस की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2019 में वाराणसी से नई दिल्ली के बीच हुई थी। इसे ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता है। ये देश की अपनी तरह की पहली और सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है। वित्त मंत्री ने घोषणा करते हुए बताया कि कहा कि देश में वंदे भारत ट्रेनें चलेगी। इसके साथ अगले तीन सालों में 100 पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल तैयार किए जाएंगे। साथ ही आठ नई रोप वे का निर्माण होगा। वित्त मंत्री ने कहा कि 2022-23 के बीच नेशनल हाईवे की लंबाई को 25,000 किलोमीटर तक बढ़ाया जाएगा। ये देश की अपनी तरह की पहली और सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है। इसका लुक बुलेट ट्रेन से मिलता जुलता बनाया गया है।
कोरोना काल में पढ़ाई का काफ़ी नुकसान हुआ। विश्व स्तरीय डिजिटल यूनिवर्सिटी बनाएंगे। शिक्षा के विस्तार के लिए स्कूलों की हर क्लास में लगाया जाएगा टीवी। युवा शक्ति को स्किल इंडिया मिशन के जरिए स्किल्ड वर्कर बनाने पर सरकारी योजनाओं के तहत काम किया जाएगा। वहीं मानसिक समस्याओं के लिए नेशनल टेलीमेंटल हेल्थ प्रोग्राम भी शुरू होगा। 2022-23 में पीएम आवास योजना के तहत 80 लाख मकान बनाए जाएंगे। इनके लिए अड़तालीस हजार करोड़ का फंड रखा गया है। वहीं हर घर नल से जल के अंतर्गत इस समय 8.7 करोड़ परिवारों को कवर किया गया है। पीएम आवास योजना ग्रामीण का लाभ मार्च 2024 तक मिलने वाला है। इसके तहत मकान खरीदने पर सरकार की तरफ से सब्सिडी दी जाती है। सब्सिडी की रकम अलग आय वर्गों के लिए अलग होती है।
स्टार्टअप के जरिए ड्रोन शक्ति को बढ़ावा मिलेगा। एमएसएमई सेक्टर यानी छोटे और मध्यम व्यापार के लिए कर्ज गारंटी योजना मार्च 2023 तक बढ़ा दी गई है। Emergency credit line guarantee scheme के तहत एक करोड़ तीस लाख एमएसएमई को अतिरिक्त कर्ज दिया जाएगा ताकि वे कोरोना महामारी से उबर सके। डिजिटल करेंसी को इसी वित्त वर्ष चालू किया जाएगा। डिजिटल करेंसी से इनकम पर तीस फीसदी टैक्स लगाया गया है। इसके अलावा वर्चुअल करेंसी के ट्रांसफर पर एक फीसदी टीडीएस भी लगेगा।
इलेक्ट्रिक व्हीकल मार्केट को बूस्ट देने के लिए सरकार का ऐलान। ईवी इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए इंटरऑपरेबिलिटी स्टैंडर्ड्स के साथ आएगी एक battery swapping policy. Income tax के नियमों में बड़े सुधार किए जाएंगे। आईटी रिटर्न अपडेट करने के लिए टैक्स पेयर्स को ज़्यादा मौका मिलेगा। जुर्माना भरकर पिछले दो साल का इनकम टैक्स रिटर्न अपडेट कर सकते हैं। इनकम टैक्स स्लैब पर बात नहीं की, इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। सीतारमन ने बताया कि इलेक्ट्रॉनिक्स पर लगने वाले टैक्स में छूट मिलेगी। वहीं रत्न और आभूषण पर कस्टम ड्यूटी घटाकर पाँच फीसदी कर दी गई है। नकली गहनों पर कस्टम ड्यूटी चार सौ रुपये प्रति किलो रहेगी। स्टील के स्क्रैप पर कस्टम ड्यूटी एक और साल के लिए बढ़ाई जा रही है।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्वीट किया है कि मोदी सरकार के बजट में कुछ नहीं है। मध्यम वर्ग, वेतन भोगी वर्ग, गरीब और वंचित वर्ग, युवाओं, किसानों और एमएसएमई के लिए कुछ नहीं है। कांग्रेस ने सरकार पर निशाना साधा और कहा कि मध्यम और वेतनभोगी वर्ग के साथ विश्वासघात किया गया है। बजट पर प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा, भारत का वेतनभोगी वर्ग और मध्यम वर्ग महामारी के समय में राहत की उम्मीद कर रहा था। वित्त मंत्री और प्रधानमंत्री ने उन्हें प्रत्यक्ष कर उपायों को लेकर फिर से निराश किया है। ये भारत के वेतनभोगी वर्ग और मध्यम वर्ग के साथ विश्वासघात है। बहरहाल बजट को लेकर सबकी अपनी अपनी राय है। हम आपके सामने फिर आएंगे किसी अन्य मुद्दे को लेकर। तब तक बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।